दोस्तों Ola S1 के तीन वेरिएंट्स हैं जो कि सेवेंटी थाउजेंड से शुरू होकर एक लाख तक आता है। तो आज के इस वीडियो में हम डिफ्रेंशिएट करेंगे Ola S1 के तीनों वेरिएंट्स को। Two kilo watt hour, three kilo watt hour और फोर किलो वाट आवर के साथ लेने पर इनकी प्राइस क्या होगी, रेंज क्या होगा, टॉप स्पीड क्या होगी, charging time कितना होगा, बैटरी Warranty कितने साल की होगी, कलर्स और भी कई सारे फीचर्स के बारे में। तो अगर प्राइस की बात करें तो Ola S1X अगर तुम टू किलो वाट आवर बैटरी के साथ लेते हो तो सेवेंटी थाउजेंड, वहीं थ्री किलो वाट आवर बैटरी के साथ एटी फाइव थाउजेंड, जबकि फोर किलो वाट आवर बैटरी के साथ वन लाख लगेंगे। और अगर रेंज की बात करें तो टू किलो वाट आवर वाले स्कूटर को एक बार फुल चार्ज करने पर 85 किलोमीटर तक ले जा सकते हैं, वहीं थ्री किलो वाट आवर वाले को 125 किलोमीटर, जबकि फोर किलो वाट आवर वाले को 170 किलोमीटर तक ले जा सकते हैं। तो आइए स्पीड की बात करते हैं। टू किलो वाट आवर के साथ 85 किलोमीटर की टॉप स्पीड और बाकी दोनों वेरिएंट्स में 90 की टॉप स्पीड देखने को मिलेगी। और अगर तुम घर पर चार्ज करते हो तो फर्स्ट वाले को फाइव आवर्स में, सेकंड वाले को सेवन पॉइंट फोर आवर्स यानी कि लगभग साढ़े सात घंटे और थर्ड वाले को सिक्स पॉइंट फाइव आवर्स यानी कि साढ़े छः घंटे में चार्ज कर सकते हो। साथ ही तीनों वेरिएंट्स में एट ईयर्स की बैटरी Warranty दी जा रही है। और कलर्स की बात करें तो तीनों ही वेरिएंट्स को सेवन कलर्स में देखने को मिल जाएगा। और इन तीनों वेरिएंट्स के साथ फिजिकल की दी जा रही है। यहाँ पर तीनों ही वेरिएंट्स में फिर डिजिटल की देखने को नहीं मिलेगी। और साथ ही तीनों ही वेरिएंट्स को 34 लीटर की Boot Space के साथ डिजाइन किया गया है। और इन तीनों ही वेरिएंट्स में सेम पावर की इलेक्ट्रिक मोटर का भी यूज किया गया है। Ground clearance की बात करें तो तीनों ही वेरिएंट्स में 160 mm का Ground clearance मिलता है। वहीं एक्सेलरेशन की बात करें तो फर्स्ट वाला 40 की स्पीड में आने में 2.6 सेकंड और बाकी दोनों वेरिएंट्स में 3.3 सेकंड्स का टाइम लगता है। और Modes की बात करें तो तीनों ही वेरिएंट्स में इको, नॉर्मल, स्पोर्ट्स और रिवर्स मोड देखने को मिल जाएगा। तो जिस भी इलेक्ट्रिक स्कूटर कंपैरिजन पर वीडियो चाहते हो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताना।